नमस्कार, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel में जिसका नाम है साहित्य सौंदर्य। साहित्य सौंदर्य की लघु कथा प्लेलिस्ट की श्रृंखला में आज काबिलियत लघु कथा मैं आप सभी के लिए लेकर आई हूँ और यह लघु कथा लिखी गई है भारती जी की डिमांड पर। अंत तक वीडियो के साथ बने रहिएगा, जिससे वीडियो बनाने का नुकसान मुझे ना झेलना पड़े। अंत में मैं एक बड़ा अनाउंसमेंट करने जा रही हूँ जो कि आप सभी के लिए फ़ायदेमंद होगा। और हाँ, वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा, क्योंकि वीडियो बनाने में बहुत मेहनत लगती है और अगर आप मेरी मेहनत की सराहना करते हैं तो एक लाइक तो बनता ही है। चलिए आगे बढ़ते हैं कहानी की ओर। काबिलियत। मुंगेरी लाल के हसीन सपने ही देखते रहोगे कि उठकर काम पर भी जाओगे? क्या तुमने मुझे जगा दिया, इतना बढ़िया सपना देख रहा था। मेरा बड़ा सा महल है, उसमें नौकर चाकर हैं, मैं और तुम आराम से रह रहे हैं। चलो उठो, तुम्हें आज इंटरव्यू के लिए जाना है, याद है ना? पत्नी की फटकार सुनकर कपिल अनमने से उठकर इंटरव्यू के लिए तैयार होता है। इस बार फिर इंटरव्यू के नाम पर असफलता ही उसे मुंह चिढ़ाती है। वह मुंह लटकाए घर लौट आता है। पत्नी उसे अपने एक साल के बच्चे की छोटी गिलासी में पानी देती है। वह चिढ़ कर कहता है, यह क्या भद्दा मजाक है? पत्नी कहती है, जिस तरह छोटी गिलासी में तुम्हारी प्यास बुझाने वाला पानी नहीं भरा जा सकता, उसी तरह एक एम्प्लॉयर भी तुम्हें नौकरी पर तभी रखेगा जब तुम में उस नौकरी की काबिलियत होगी। दिन में सपने देखने की बजाय अपनी काबिलियत बढ़ाओ। अपने बायोडाटा में चार चांद लगाने वाले कंप्यूटर के कोर्स करो, तब तुम अपने सपने साकार कर पाओगे। यह सबक कपिल के लिए कड़वा तो जरूर था, किंतु शिक्षाप्रद था। कपिल ने मन ही मन ठान लिया, चाहे जो हो, अब मुझे सफल होकर ही दिखाना है। उसने अपने भीतर की कमियों को समझा, अपनी काबिलियत बढ़ाई और अगले इंटरव्यू में सफलता उसका इंतजार कर रही थी। उम्मीद करती हूँ काबिलियत लघु कथा आपको पसंद आई होगी और इससे आपने संदेश लिया होगा, यदि हम किसी काम में सफल नहीं होते तो हमें अपने भीतर झांक कर देखना चाहिए, अपनी काबिलियत बढ़ानी चाहिए, तो हम निश्चित ही उस काम में सफल होते हैं। तो आइए, आज का अनाउंसमेंट मैं करने जा रही थी वो कुछ इस प्रकार है कि संडे हर इतवार शाम को सात बजे मैं आप सभी के साथ लाइव आऊँगी। आप अपने डाउट्स लेकर तैयार रहिए। संडे शाम को सात बजे मिलते हैं। तब तक के लिए गुड बाय, नमस्कार।